मैं हूं nihal yadav और स्वागत करता हूं आप सभी का GPL academy के इस यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम लोग डिप्लोमा सेकेंड सेमेस्टर में MOSH यानी कि mechanical operation and solid handling subject को पढ़ने वाले हैं। ये हमारा चैप्टर नंबर टू का लास्ट वीडियो होने वाला है। इसमें हम लोग hammer mill क्या होता है, ball mill क्या होता है, इसको पढ़ने वाले हैं। बता दो स्टूडेंट, जो hammer mill मैंने बोला वह फाइव मार्क में क्वेश्चन आता है, और जो मैंने ball mill ball mill ball mill मैंने बोला वो भी आपके फाइव मार्क के क्वेश्चन आते हैं। यानी इस वीडियो में आपको टोटल दस नंबर का क्वेश्चन कराने वाला हूँ। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरे लास्ट तक बने रहिएगा और इस वीडियो को पूरे अच्छे से देखिएगा। और आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टूडेंट, इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे फर्स्ट हेडिंग हमारी क्या है, उसे हम लोग जानते हैं और सीखते हैं, पढ़ते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हेडिंग क्या है हमारे, एफिशिएंसी ऑफ स्क्रीन। स्क्रीनिंग क्या होती है, यानी एफिशिएंसी ऑफ स्क्रीनिंग। बता दो स्टूडेंट, मैंने स्क्रीन को ऑलरेडी अपने चैप्टर नंबर वन में, सॉरी चैप्टर नंबर टू में बता रखा है। आप लोग जाकर जान सकते हो कि स्क्रीन क्या होती है, मेश नंबर क्या होता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जानते हैं हम लोग इसके किसी मटेरियल को, को स्क्रीनिंग से प्राप्त होने वाली ओवर साइज पार्टिकल की क्वालिटी अथवा क्वालिटी तथा फीड में उपस्थित अंडर साइज पार्टिकल के अनुपात एफिशिएंसी कहलाती हैं। इफिशिएंसी कहलाती हैं। क्या किसी मटेरियल को स्क्रीन किसी मटेरियल को स्क्रीनिंग से प्राप्त होने वाली ओवर साइज पार्टिकल की क्वालिटी तथा फीड में उपस्थित अंडर साइज पार्टिकल का जो अनुपात होता है वही कहलाती है हमारी एफिशिएंसी ऑफ स्क्रीनिंग। आप लोग यहाँ देख सकते हो इसकी फार्मूला क्या होता है। फार्मूला होता है दोस्त E equal R D upon V. क्या होता है, आर डी अपान वी। अब जानते हैं हमारा आर क्या है, वी क्या है, डी क्या होता है। तो जो आर होता है स्टूडेंट वो होता है हमारा परसेंटेज ऑफ फाइनल मटेरियल। क्या होता है, परसेंटेज ऑफ फाइनल मटेरियल। और जो वी होता है वो हमारा होता है परसेंटेज ऑफ फाइनल डिस्चार्ज, और जो हमारा डी होता है वो होता है परसेंटेज ऑफ फाइनल पार्टिकल्स। इस तरह से हमने यहाँ तक सीख लिया, पढ़ लिया। जानते हैं क्रशिंग की इफिशियंसी क्या होती है। जो हमारी क्रशिंग होती है उसकी इफिशियंसी क्या होती है, इसे हम जानते हैं। It the ratio of surface energy create by crushing to the energy crushing crushing of solid particle. यानी कि बता दूं दोस्त, इसका जो फार्मूला होता है वह होता है W N equal P S A W B minus A W A upon H C होता है। और ये क्या होती है, ये होता क्या है दोस्त, बता दो ये किसका किसका रेशियो होता है। ये होता है it is the ratio, ये रेशियो होता है सरफेस एनर्जी क्रिएटेड, यानी सरफेस एनर्जी क्रिएटेड बाय किससे क्रिएट होता है ये, crushing to the energy crushing crush energy crushing of the solid particle. क्या सॉलिड पार्टिकल से किससे होती है, सॉलिड पार्टिकल। आगे बढ़ते हैं, जानते हैं हम लोग ए एस क्या है, पी एस क्या है, सब कुछ, ठीक है।
तो दोस्त जो पीएस होता है वो होता है सरफेस एनर्जी पर यूनिट, जो ए डब्ल्यू बी होता है area of per unit mass of energy, जो ए डब्ल्यू ए होता है वो area of per unit of energy, और जो एन एच सी होता है वो एनर्जी ऑब्जर्वेशन क्या observed by per unit material. ठीक है, जो मटेरियल है वो पर यूनिट में कितनी एनर्जी को ऑब्जर्व कर रहा है। अब जानते हैं हम लोग hammer mill क्या होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है hammer mill. तो इस वीडियो हम लोग सीखते हैं hammer mill क्या होती है, और इसी वीडियो हम लोग सीखेंगे कि ball mill क्या होता है, उसे हम लोग जानेंगे। hammer mill क्या होता है दोस्त, बता दो। hammer mill आपको, यह एक ग्राइंडिंग मशीन होती है, ये एक ग्राइंडिंग मशीन होती है। इसका प्रयोग हम लोग वेरी फाइन पार्टिकल को प्राप्त करने में करते हैं। ये क्या होता है, एक यह एक ग्राइंडिंग मशीन होती है और ये इसका यूज हम लोग करते हैं वेरी फाइन पार्टिकल को प्राप्त करने में। ये इसका प्रिंसिपल क्या होता है दोस्त, इसकी प्रिंसिपल क्या है सर, इसकी प्रिंसिपल क्या है? इसकी प्रिंसिपल है it work on the principle of impact, यानी कि इम्पैक्ट की ये प्रिंसिपल पर वर्क करता है। जानते हैं इसके कंस्ट्रक्शन और इसके वर्किंग के बारे में, इस संरचना और इसके कार्यविधि के बारे में जानते हैं। ध्यान से समझिएगा आप लोग। यह एक ग्राइंडिंग मशीन होती है, यह एक सिलेंड्रिकल के रूप में होती है। इसमें एक सॉफ्ट डिस्क लगी होती है। इन डिस्क पर क्लीन क्लीन रेक्टेंगुलर स्लाइड के ब्लेड लगे होते हैं। हैमर लगभग आधा इंच या एक बटे छः इंच तक मोटे होते हैं। इसके निचले हिस्से पर स्क्रीन लगी रहती है जिसके अंदर हाई स्पीड से चलने वाला रोटर लगा होता है। क्या होता है, इसके अंदर एक हाई स्पीड का चलने वाला रोटर लगा होता है जो मटेरियल से जो मटेरियल को टॉप से बॉटम तक लाने में काम करता है। क्या कहता है, ये मटेरियल को टॉप से स्टॉप बॉटम से ये कहता है बॉटम तक लाने में मदद करता है। क्रशिंग के बाद फीड किया हुआ मटेरियल स्क्रीन की सहायता से बाहर निकल जाता है। इसमें 200 मेश नंबर की स्क्रीन का यूज किया जाते हैं। इसमें जो स्क्रीन यूज होती है वह 200 मेश नंबर की स्क्रीन में लगाई जाती है। आई होप आप लोग मेश नंबर जानते होंगे और स्क्रीन को भी जानते होंगे। अगर नहीं जानते हो तो मैंने चैप्टर नंबर टू में पढ़ाया था मेश नंबर क्या होती है, स्क्रीन क्या होती है, आप लोग जाकर वहाँ से समझ सकते हो। अब जानते हैं hammer mill के यूजेज। तो hammer mill का hammer mill का यूज फूड इंडस्ट्री में किया जाता है। किस इंडस्ट्री में? फूड इंडस्ट्री में hammer mill का यूज किया जाता है। hammer mill पे कुछ नोट पॉइंट देखते हैं। hammer mill का प्रयोग किसी भी चीज़ को ग्राइंडिंग करने के लिए किया जाता है। इसके द्वारा हम पार्टिकल के साइज को रिड्यूस कर सकते हैं। इसके द्वारा क्या करते हैं, हम लोग किसी पार्टिकल का साइज अगर रिड्यूस करना है तो हम लोग hammer mill का प्रयोग कर सकते हैं। hammer mill का ये रहा डायग्राम, आप लोग इस डायग्राम को बनाकर आइएगा एग्जाम में, ठीक है, तो आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। ये रहे hammer mill का डायग्राम।
ठीक। यहाँ से क्या होता है, फाइन जो पार्टिकल होते हैं यहाँ से फीड कराए जाते हैं, यहाँ डिस्चार्ज ये मटेरियल होती है, ठीक है। आगे जानते हैं, अब सीखेंगे हम लोग, जानेंगे ball mill क्या होता है, अब ball mill किस पर वर्क करता है, इसकी प्रिंसिपल क्या होती है, सब कुछ जानने वाले हैं। तो ball mill क्या होता है दोस्त, बता दो आपको। ball mill ball mill भी एक ग्राइंडिंग मशीन होती है। इसके द्वारा हम लोग पार्टिकल के साइज को रिड्यूस कर सकते हैं। जो पार्टिकल की जो साइज होती हैं, अगर कोई पार्टिकल इतनी बड़ी है, इसके साइज को हम क्या कहते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। इसकी प्रिंसिपल क्या है, ये वर्क करता है इम्पैक्ट पर। किस पर क्या करता है, ये प्रिंसिपल क्या है इसका, it work on the principle at principle of impact size reduce, यानी कि इम्पैक्ट और साइज रेड्यूस की प्रिंसिपल पर वर्क करता है ये। कंस्ट्रक्शन इसके वर्किंग क्या आती है, इसकी हम लोग जानते हैं कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग को। इसमें एक हॉरिजॉन्टल सिलेंड्रिकल लगा होता है, एक एक हॉरिजॉन्टल में सिलेंडर लगा होता है जिसका डायमीटर उसकी लेंथ के बराबर होती है। सिलेंडर को एक गियर की सहायता से चलाया जाता है। फीड के द्वारा मटेरियल को मशीन में फीड कराया जाता है। ball mill विभिन्न साइज की छोटी छोटी मटेरियल को गेंद होती है। क्या होती है इसमें, मटेरियल की गेंदें होती हैं। जब ये आपस में आपस में बार बार टकराती हैं, जिससे मटेरियल क्या होता है, क्रश हो जाता है, टूट जाता है। यदि ball mill की अधिक स्पीड, यदि ball mill की अधिक स्पीड हो से रोटर करना, करना होता है तो अधिक पावर की आवश्यकता होती है। क्या होता है इसमें बहुत छोटे छोटे बाल लगे रहते हैं। ball mill क्या होते हैं, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल के क्या होते हैं, बाल लगाते हैं। और जब मटेरियल इनके बीच में आती है, जब मटेरियल इनके बीच में पड़ती है, देखो अगर कोई ball mill बता दूँ, अगर आपके इसमें दो गेंदे, अगर इसमें चार गेंदें ऐसे लगाई गई हैं, ठीक है, ऐसे गेंदें लगाई गई हैं और नीचे भी यहाँ लगाई गई है, यहाँ लगाई है। अब कोई मटेरियल क्या कर रहा है, इसके बीच से पास हो रहा है, इसके बीच से क्या हो रहा है, पास हो रहा है, तो क्या करती हैं ये आपस में छः जो हैं ये लड़ती हैं, घर्षण करती हैं और बीच में जो मटेरियल होता है उन्हें पीस देती हैं। क्या करती हैं, उन्हें पीस देती हैं और आगे इसे ट्रांसफ़र कर देती है, भेज देती है। इस तरह से आप लोग यहाँ तक समझ गए हो। जानते हैं इसके एडवांटेज, तो एडवांटेज क्या होता है, इसमें पावर का यूज बहुत बहुत कम यूज होता है, इस मशीन में खर्चा कम आता है, इसमें इस मशीन का यूज ओपन सर्किट सर्किट तथा क्लोज सर्किट के लिए किया जाता है। ball mill का यूज ये पेंट टेक्नोलॉजी, पेंट इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा ball mill का यूज किया जाता है। कहाँ पेंट इंडस्ट्री में ball mill का यूज किया जाता है। ये रहा हमारा ball mill का डायग्राम, आप लोग इस डायग्राम को बना कर आइएगा तभी आप नंबर पाएंगे, ठीक है। इस तरह से हमारा ball mill ख़त्म होता है। और ओपन डायग्राम, हमारी जो डायग्राम थी, जो ball mill था वो ख़त्म हुआ, hammer mill ख़त्म हुआ। अब जब मैंने अभी को आपको बताया कि ओपन सर्किट ऑपरेशन और क्लोज सर्किट ऑपरेशन, तो इसे हम लोग जान लेते हैं, थोड़ा सा टॉपिक है, इसे भी पढ़ लेते हैं हम लोग कि ओपन सर्किट ऑपरेशन क्या होता है, इसे हम लोग जानते हैं। पहले ओपन सर्किट ऑपरेशन क्या होती है, इस क्रिया में फीड पार्टिकल को तोड़ने के लिए ball mill में केवल एक ही बार गुजारा गुजरना पड़ता है, ठीक है, अर्थात एक ही बार क्रशिंग करनी होती है। किसी भी ग्राइंडिंग करने के करने वाली मशीन में इसका यूज किया जाता है। इससे अंडर साइज पार्टिकल को लगातार अलग करने के लिए एक्स्ट्रा पावर की आवश्यकता पड़ती है। क्या होती है, ये जो पार्टिकल होते हैं उन्हें और अंडर साइज पार्टिकल करने के लिए इसे जो बाहरी कोई एनर्जी की भी आवश्यकता इसमें पड़ती है। क्लोज क्लोज सर्किट ऑपरेशन क्या होते हैं दोस्त? क्लोज सर्किट ऑपरेशन किसे कहते हैं? इस ऑपरेशन में सबसे पहले फीड मटेरियल को क्रशिंग में डालते हैं तथा क्रशिंग के बाद उसकी स्क्रीनिंग करते हैं। स्क्रीनिंग में लगभग सारा मटेरियल तीन भाग में भाग में बढ़ जाता है। पहला भाग जो सबसे नीचे प्राप्त होता है उन्हें हम लोग फाइन पार्टिकल कहते हैं, उसे हम लोग ball mill उसे हम लोग ball mill में भेज दिया जाता है। दूसरा भाग इंडस्ट्रियल इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट पार्टिकल होते हैं जिसे रोल क्रशर में भेज दिया जाता है, ball mill में भेज देते हैं। फिर उसका क्या करते हैं हम लोग, फिर उसे हम लोग बाल में भेजते हैं। पहले उसे हम लोग कहाँ भेजते हैं, पहले उसे हम लोग भेजते हैं रोल क्रशर में, और फिर हम लोग क्या करते हैं इसे बाल में भेजते हैं। तो तीसरा भाग जो होता है वह लार्ज पार्टिकल होता है, इन उन्हें हम लोग क्रशिंग में भेजकर क्रशिंग में भेजते हैं और फिर हम लोग इसे बाल में भेजते हैं। इस तरह से ये प्रोसेस होता है और हमारी क्या होती है, ये कहाँ आती है, हमारे क्लोज सर्किट ऑपरेशन कराती है। इस तरह से चैप्टर नंबर क्या होता है थर्ड यहीं पर एंड होता है। और अगली वीडियो हम लोग चैप्टर नंबर फोर पढ़ेंगे। हमने एक बैच लॉन्च किया है जिस बैच का नाम मैंने रखा है तांडव बैच। इस बैच में आपको क्या मैं देने वाला हूँ, आप इस बैच से जुड़ते हो तो आपको क्या क्या मिलेगा इस बैच में आपको बता दूँ थोड़ा सा। तो आपको हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, लास्ट फाइव ईयर्स के पेपर सोल्यूशन मिलेंगे, गेस पेपर मिलेंगे आपको, मॉडल पेपर मिलेंगे, ऑल बुक की पीडीएफ, टेक्निकल सब्जेक्ट हो तभी मिलेंगे बुक की पीडीएफ, नॉन टेक्निकल वो भी आपको मिलेंगी। हंड्रेड सभी क्वेश्चन के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे हर एक सब्जेक्ट के, लाइव क्लासेस मिलेंगे, गोल्ड की पीडीएफ मिलेगी। अभी बाकी ये बहुत चीज़ अभी मैं देने वाला हूँ आपको, सॉल्व पेपर भी मैं देने वाला हूँ, क्या सॉल्व पेपर देने वाला हूँ हर एक सब्जेक्ट की, ठीक है। तो अगर आप मेरे इस कोर्स से जुड़ना चाहते हो तो कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो nine three six nine one eight three five zero seven पर कॉन्टेक्ट करके। तो आई होप हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।